ऑलराइट, तो इस प्लेलिस्ट में हमने एक वीडियो किया था एक्सेस चार्ज ऑन conductor, जहाँ पे देखा था हमने कि अगर आपके पास कुछ एक्सेस स्टैटिक चार्ज है जो आप किसी conductor पे फेंकते हो तो क्या होता है, वो पूरा का पूरा जो एक्सेस चार्ज है वो conductor की बाहर वाली Surface, आउटर Surface पे चला जाता है। तो सवाल ये है कि भाई जब ये आउटर Surface पे जाता है तो चार्ज की डिस्ट्रीब्यूशन कैसे रहती है, charge density कैसे रहती है, क्या चार्ज यूनिफॉर्मली पूरी की पूरी आउटर Surface पर डिस्ट्रीब्यूट होता है? राइट? अगर आप कॉमन सेंस लगाओगे तो बोलेगा हाँ यार डिस्ट्रीब्यूट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए पूरा का पूरा चार्ज आउटर Surface पे, लेकिन हम देखेंगे ऐसा नहीं होता है। जो sharp points होते हैं, sharp edges होते हैं, वहाँ पे charge density ज़्यादा होती है, ठीक है। और आज हम potential कॉन्सेप्ट का सहारा लेके वो चीज़ प्रूव करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो अभी ये रहा मेरे पास conductor जिसके ऊपर मैंने कुछ एक्सेस स्टैटिक चार्ज डाल दिया, तो हम जानते हैं कि पूरा का पूरा एक्सेस चार्ज बाहर की Surface पर चला जाएगा, राइट। लेकिन जो सरप्राइजिंग बात है, जो मजे की बात यह है कि जब चार्ज डिस्ट्रीब्यूट करता है बाहर की Surface पे तो वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट नहीं करता, यानी कि charge density डिफरेंट पॉइंट पे डिफरेंट हो सकती है। आपको लगेगा कि यार चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए क्योंकि आपका कॉमन सेंस या लॉजिक बोलेगा कि हाँ यार ऐसा होना चाहिए, राइट। लेकिन ऐसा नहीं होता है। अगर आप देखो तो जब एक्सेस चार्ज डालते हो आप conductor, conductor में, जब वो बाहर की Surface पे जाता है तो जो charge density होती है वो उसकी शेप पे डिपेंड करती है conductor की। अनलेस आपके पास एक बिल्कुल परफेक्ट sphere है, charge density डिफरेंट पॉइंट पे डिफरेंट होगी। जनरली क्या होता है, अगर आपके पास जो conductor है उसमें कुछ sharp edges हैं, नुकीले पॉइंट्स हैं, तो वहाँ पे charge density ज़्यादा होती है। समहाउ इलेक्ट्रॉन जो हैं वो वहाँ पे sharp points पे, sharp edges पे जाना पसंद करते हैं। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, ये sharp edges हैं इस conductor में, राइट। और यहाँ पे अगर आप देखो तो ज़्यादा चार्ज लग रहा है आपको, और अगर चार्ज ज़्यादा है तो ऑब्वियसली Electric Field भी इन पॉइंट्स पे ज़्यादा होगी, जैसे आप देख सकते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है, फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक कैंची ऐसा, ठीक है, इसमें मैं कुछ एक्सेस स्टैटिक चार्ज डालता हूँ तो पूरा का पूरा चार्ज बाहर की Surface पे जाएगा, लेकिन जब चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होगा तो ऐसा डिस्ट्रीब्यूट होगा ताकि जो sharp edges हैं इसके, जो नुकीले पॉइंट्स हैं, फॉर एग्जांपल ये नुकीले पॉइंट्स हैं, इन पॉइंट्स पे जो charge density होगी वो ज़्यादा होगी, चार्ज पर यूनिट वॉल्यूम ज़्यादा होगा कंपेयर टू से कोई और पॉइंट, राइट। तो अगर इन पॉइंट्स पे charge density ज़्यादा है तो इसका मतलब क्या है, इन पॉइंट्स पे Electric Field भी ज़्यादा होगी compare to other points, right. तो भी देखेंगे कि भाई ऐसा क्यों होता है। तो पहले तो आपको एक काम चलाओ रीज़न देंगे, उसके बाद मैथमेटिकली potential का कॉन्सेप्ट यूज़ करके प्रूव करेंगे कि भाई charge density जो होती है वो radius of curvature पर डिपेंड करती है, ठीक है। तो अभी काम चलाओ रीज़न ये है कि भाई जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो एक दूसरे को बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं, इसीलिए हम बोलते हैं भाई electrons repel each other, right. तो वो एक दूसरे से जितना दूर पॉसिबल हो जाने की कोशिश करते हैं। तो अगर उनकी ये प्रेफरेंस है, अभी ये ख्वाहिश है कि भाई एक दूसरे से बहुत दूर जाया जाए, तो अगर आपके पास एक conductor है जिसमें कुछ नुकीले पॉइंट्स हैं, कुछ sharp points हैं, तो सबसे दूर पॉइंट्स कौन से होंगे conductor में? वही पॉइंट्स होंगे, sharp points होंगे, नुकीले पॉइंट्स होंगे सबसे दूर, राइट। तो इसीलिए जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो वहाँ पे जाना पसंद करते हैं।
लेकिन अनफॉर्चुनेटली जब वो इलेक्ट्रॉन पहुंचता है वहाँ पे तो उसको पता लगता है कि भाई बाकी इलेक्ट्रॉन्स भी वहाँ पे आ गए हैं, राइट। तो जो उसकी ओरिजिनल ख्वाहिश थी दूर रहने की, वो अनफॉर्चुनेटली पूरी नहीं होती। जैसे चाचा गालिब बोल के गए ना कि हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी हर ख्वाहिश पे दम निकले, तो वैसा कुछ हिसाब होता है। तो बहरहाल ये रीज़न है कि भाई जो आपके sharp points हैं उन पर charge density ज़्यादा होती है और उसका कॉन्सिक्वेंस है कि जो Electric Field होती है sharp points पे वो बाकी पॉइंट्स से ज़्यादा होती है, ठीक है। तो अब तक हमने जो भी डिस्कशन किया है कि भाई charge density उन पॉइंट्स पे ज़्यादा होता है जहाँ पे जो पॉइंट्स नुकीले होते हैं या फिर शार्प होते हैं। उसको कहने का एक और तरीका ये भी है कि भाई charge density उन पॉइंट्स पे ज़्यादा होता है जहाँ पे Surface का radius of curvature कम हो, यानी कि कर्व ज़्यादा कर रही हो, राइट। फॉर एग्जांपल मेरे पास एक छोटा sphere है और एक बड़ा sphere है, तो इस, इस sphere का जो radius of curvature इसके मुकाबले में कम है, राइट, तो ये कर्व ज़्यादा कर रहा है, राइट। तो हम इन दो spheres का सहारा यूज़ करके और potential का कॉन्सेप्ट यूज़ करके ये चीज़ प्रूव करेंगे मैथमेटिकली, ठीक है। तो अभी मेरे पास एक बड़ा कंडक्टिंग sphere है जिसका radius कैपिटल आर है, एक छोटा कंडक्टिंग sphere है जिसका radius छोटा आर है। इन दोनों को मैं एक पतली सी तार के साथ जोड़ देता हूँ और ये दोनों अज्यूम करते हैं कि दोनों थोड़ी दूरी पे हैं ताकि ये एक दूसरे की चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन को इफेक्ट ना करें, ठीक है। तो मैं इन तीनों चीज़ों को, ये बड़े sphere को, वायर को और छोटे sphere को एक conductor मान सकता हूँ, एक सिस्टम मान सकता हूँ, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, कुछ चार्ज लेके आता हूँ और इस सिस्टम पे फेंक देता हूँ, तो चार्ज रिडिस्ट्रीब्यूट होगा किसी तरह से और एक पॉइंट के बाद इलेक्ट्रोस्टैटिक इक्विलिब्रियम आ जाएगा। तो जब इलेक्ट्रोस्टैटिक इक्विलिब्रियम आ जाएगा तो अज्यूम करते हैं कि भाई इस पे क्यू वन चार्ज है, इस पे क्यू टू चार्ज है, ठीक है। तो अभी गौर करने वाली बात यह है कि चाहे इन दोनों spheres पे जो चार्ज होगा वो डिफरेंट होगा, फॉर एग्जांपल इस पे क्यू वन और इस पे क्यू टू है, लेकिन दोनों के दोनों जो spheres हैं उनका potential सेम होगा, क्योंकि हमने इन तीनों चीज़ों को एक सिस्टम माना है, एक conductor माना है, और conductor के हर एक पॉइंट पे potential सेम होगा। जितना potential इसका होगा उतना ही potential इसका भी होगा, राइट। तो अभी इस sphere के लिए potential कितना होगा, इसके लिए हम यूज कर सकते हैं Q one by four pi epsilon R, क्योंकि हमने अज्यूम किया होगा कि ये जो छोटा sphere है ये काफ़ी दूर है इससे और इसके कारण इसमें जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है उसमें इफेक्ट नहीं हो रहा है। तो इसकी जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन रहेगी वो स्फेरिकल सिमेट्रिकल चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन रहेगी। उसके लिए स्फेरिकल सिमेट्रिकल चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के लिए हम लोग यूज कर सकते हैं Q by four pi epsilon R. तो वही होगा यहाँ पे Q one by four pi epsilon R, R क्या होगा, इसका radius होगा। सिमिलरली छोटे sphere के लिए क्या होगा potential, Q two by four pi epsilon छोटा आर, राइट, और ये दोनों बराबर होंगे। तो इससे Q one by Q two क्या आ जाएगा, capital R by small R, right. तो भी देखते हैं कि भाई इन दोनों spheres की charge density कैसी होगी। तो इस केस में charge density क्या होगी, surface charge density होगी, क्योंकि जो सारा का सारा एक्सेस चार्ज है वो बाहर की Surface पे जाके बैठ गया है। तो अज्यूम करते हैं कि सिग्मा वन इस बड़े sphere की charge density है। तो सिग्मा वन क्या होगा, charge per unit area, Q one by four pi capital R square. Similarly sigma two, इसकी charge density क्या होगा, Q two divide by four pi छोटा आर स्क्वायर, राइट। जब आप सिग्मा वन को सिग्मा टू से डिवाइड करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, Q one by Q two छोटा R square divide by capital R square. और Q one by Q two यहाँ पे क्या है, आर बाई आर, राइट। जब सब्स्टिट्यूट करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, sigma one by sigma two is small R by R.
तो सिंस छोटा आर बाई आर, ये जो छोटा आर है ये इस आर से छोटा है, तो ये जो पूरा का पूरा टर्म क्या होगा वो एक से कम होगा। मतलब ये जो आपका सिग्मा वन है वो सिग्मा टू से कम होगा, मतलब ये कि इस पे जो charge density है, छोटे sphere पे charge density जो है वो ज़्यादा होगी। और सिमिलरली आप प्रूव कर सकते हैं Electric Field के लिए भी कि Electric Field छोटे sphere के लिए ज़्यादा होगी इसके मुकाबले में, ठीक है। तो भी हमने जो भी पढ़ा है कि conductor के sharp points पर Electric Field ज़्यादा होती है, इसका सिग्निफिकेंस है, इसके टेक्निकल एप्लीकेशंस हैं। काफ़ी बार आप चाहोगे कि इस प्रॉपर्टी को आप एक्सप्लॉइट करो, इसको यूज़ करो अपने फ़ायदे के लिए, काफ़ी बार आप चाहोगे कि इसको अवॉइड करो, राइट। फॉर एग्जांपल ये मेरे पास conductor है, तो इस टिप पे Electric Field ज़्यादा होगी कंपेयर टू अदर पॉइंट्स। तो अगर Electric Field काफ़ी ज़्यादा है तो ये एयर को यहाँ पे ब्रेक करना शुरू कर सकता है। एयर में चार्ज्ड आयंस वाइंस होते हैं तो वो इसकी तरफ मूव करना शुरू कर देंगे। जब मूव कर रहा है तो रास्ते में जो एटम फैटम आएगा उसको भी नॉक करेगा, बीच में इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन निकालेगा और उसकी तरफ ये मूव करना शुरू कर देंगे। और ये मोशन के कारण discharge होता है, स्पार्क्स मिलेंगे आपको। काफ़ी बार आप देखोगे conductor के sharp edges पे आपको कुछ ब्लूइश लाइट मिलती है, स्पार्क्स मिलता है, राइट। उसको Corona effect बोलते हैं। काफ़ी बार आपने ट्रांसमिशन में भी देखा होगा, लाइट जो ट्रांसमिशन लाइन्स होती हैं वहाँ पे काफ़ी काफ़ी बार आपको वो स्पार्क्स दिखते हैं, लाइट दिखती है, राइट। तो वो discharge हो रहा होता है, ठीक है। तो केसेस जहाँ पे आप चाहोगे कि भाई किसी conductor को आप काफ़ी हाई potential पे लेके आओ और वो discharge ना करे, क्योंकि discharge हो रहा तो आप वेस्ट कर रहे हो एनर्जी, राइट। तो discharge भी ना हो तो उस केसेस में आपको देखना पड़ेगा कि भाई जो आपका conductor है उसमें कोई sharp edges वेजेस नहीं है। फॉर एग्जाम्पल ये मेरे पास दो spheres हैं, राइट, जुड़े हुए नहीं, इंडिपेंडेंट spheres हैं। अगर मेरे को इन दोनों को सेम potential पे लाना हो तो इस छोटे sphere को कम चार्ज चाहिए रहेगा सेम potential पे आने के लिए, क्योंकि जो potential है वो वन बाई आर डिपेंड करता है। इसका radius छोटा है तो इसको कम चार्ज चाहिए रहेगा सेम potential पे आने के लिए, राइट। तो इवन तो इसको कम चार्ज चाहिए सेम potential पे लाने के लिए, हम लोग बड़ा sphere यूज करेंगे क्योंकि इसमें discharge होने की चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि ये कर्व ज़्यादा कर रहा है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी। थैंक यू सो मच, शुक्रिया।